नमस्कार में रुचे आप देख रहे हैं जन संदेश टाइम्स आजकल लोग अपनी संस्कृती और अपनी परंपरा को छोड़ दे रहे हैं आजके बच्चे विदेशी परंपरा और विदेशी संस्कृती की तरफ जा रहे हैं आजकल की generation, live-in relationship को अपना रही है प्रेमी जोडों का शादी के बिना लंबी समय तक एक धर में साथ रहना live-in relationship कहलाता है हमने आपको live-in relationship की परिभासा भी बता दी ये विदेशी परंपरा है लेकिन आजकल इसका चलन भारत में बहुत ज्यादा है शादी एक प्रकार का legal commitment होता है इसमें आपके माता-पिता और आपके पार्टनर के साथ पार्टनर के माता-पिता के अलावा दोनों के घरों के लोग शामिल होते हैं और यदि पार्टनर को एक दूसरे से अलग होना होता है तो उन्हें तलाक लेना पड़ता है वही लिविन रिलेशन्शिप में ऐसा कुछ नहीं होता है लिविन में कपल एक दूसरे के साथ बिना शादी के रहते हैं और दोनों एक दूसरे को अधिक बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं यहां आपको बता देंगी भारत में अब लिविन लीगल हो गया है सुप्रिम कोर्ट, सुप्रिम कोर्ट यह पहले ही कह चुका है कि लिविन रिलेशन्शिप ना अपराद है ना पाप युवा वर्ग में इसका चलन बढ़ा है इन रिष्टों की लोग प्रियता और स्विकारता बड़े शहरों में बढ़ी है यह सही है, देश में लिविन रिलेशन में रहना कोई आज ही नहीं शुरू हुआ है इससे पहले भी होता था, ऐसे संबंद में युवा वर्ग के साथ अधिकुम्र के दो लोगों के बीच भी होता है जिसमें पति-पत्नी के बीच तलाक नहीं हुआ है, यह संबंद ऐसे लोग भी बनाते हैं कई बार यह दो-चार साल रहते हैं और कई बार दस साल तक रहते हैं ऐसे जोड़ों के साथ रहना समाज करे एक चुनोती है हम आपको Live-in की परिभास चाह इसलिए बता रहे है, क्योंकि आगे हम आपको इसके परिडाम भी बताने वाले हैं लिव-in रिलेशन्शिप के महलाओं पर हो रहे है अपराद भी दिन बगन बढ़ते जा रहे हैं शद्धा मडर केस के बाद निकी मडर केस सामने आया देश की राजधानी दिल्ली में लिविन रिलेशन्शिप में रहने वारी लड़कियों को उनके प्रेमी नहीं मौत के खार उतार दिया शुद्धावालकर के बाद अपने कियादव की घटना ने महलाओं के सुरक्षा और लिविन रिलेशन्शिप पर सवाल खड़े कर दिये हैं ऐसे में राष्ट्रे महला आयोग ने भी बड़ा बयान दिया है NCW के अध्यक्षु रेखा शर्मा ने कहा कि लिविन रिलेशन्शिप में लड़कियां सुरक्षित नहीं है इसके अलावा उन्होंने ऐसी घटनाओं के लिए सिर्फ लड़कियां ही नहीं बलकि उनके परिवार वालों को जिम्मेदार बताया है इसके साथ ही हम बात करेंगे सरस्वती वैद की जो अभी हाल ही में बीते दिनों अपने लिविन पार्टनर के द्वारा हत्या उनकी कर दी गए और उनकी इतनी बेरहमी से हत्या की गई उनके शब के छोटे छोटे टुकडे करके उस बोकुकर में उबाल कर फेका गया ये भी आपको बता दें कि live-in relationship में ये कपल भी रह रहे थे जिस दौरान उसके partner ने उसकी इतनी बेरहमी से हत्या की है तो जिस पश्चिम कल्चर की ओर हम खीचे चले जा रहे हैं हम उसे अपना रहे हैं हमें वो बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन कहीं न कहीं गौर से देखा जाये तो उसके दुश्परिडाम इस तरह से हानिकारक हो रहे हैं कि इसके बली चर रहे हैं देश की बेटियां वो लड़कियां जो अपने पार्टनर पर बारोसा करती है उनके साथ रहती है और उसका परिडाम उसका इनाम उनको मिलता है इनाम में मिलती है उन्हें मौत आपको बता दें कि लिविन रिलेशन्शिप पर अब जिस तरह से गटनाई बढ़ रही है इस पर सवाल भी खड़े होने लगे हैं जैसा कि मैं आपको पहले बताया कि महला आयोग ने भी ये बात का दावा किया है कि लिविन में महलाई सुरक्षित नहीं है क्योंकि जिस तरह से अपराद बढ़ रहे हैं ये बड़ी बड़ी जो घटनाई सामने आई है साक्षी को चाकू से गोत कर हत्या की गई और शद्धा के 32 तुकड़े करके फ्रीज में रखे गए उसके बास सरस्वती के तुकड़े करके उसे कुकर में उबाला गया ये सारे इनके लिविन पा बताएए ऐसी ही अब और अपडेट्स आपके लिए लेकर आते रहेंगे तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें जन संदेश टाइम्स आप कर दो कर दो कर दो